नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। बहाली परीक्षा का आज अंतिम दिन, अफरा तफरी से बचने के लिए रेलवे चला रहे special train. संक्रामक बीमारी से पशुओं की मौत पर राज्य सरकार देगी मुआवजा। बिहार में उद्योग एवं रोजगार को बढ़ावा देने के लिए आयोजित होगा ये सम्मेलन। वज्रपात से चार लोगों की मौत पर सीएम नीतीश ने शोक व्यक्त करते हुए मुआवजा देने की कही बात। साउथ अफ्रीका के इस लीजेंड क्रिकेटर ने भारत के नंबर चार के बल्लेबाजी को लेकर कही ये बात। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। बहाली परीक्षा का आज अंतिम दिन, अफरा तफरी से बचने के लिए रेलवे चला रहे special train. आज यानी 26 अगस्त को शिक्षक बहाली परीक्षा का अंतिम दिन है, जहां पहली पाली में मिडिल और दूसरी पाली में हाई स्कूल के टीचर की परीक्षा आयोजित हो रही। लगभग एक लाख अभ्यर्थी दोनों ही शिफ्ट में परीक्षा दे रहे हैं। अब अचानक से शहर परीक्षा देने वाले आए अभ्यर्थी खत्म होने के बाद घर को वापस होंगे, जिससे भीड़ और अफरा तफरी होने का अनुमान जताया गया है। इस भीड़ को देखते हुए रेलवे द्वारा भी special train चलाए जाने का फैसला लिया गया है। यह ट्रेन Patna, Bhagalpur, मुजफ्फरपुर और पूर्णिया के लिए चलाई जाएंगी। इसे लेकर रेलवे के मुख्य जनसंपर्क अधिकारी वीरेंद्र कुमार द्वारा बताया गया है कि समस्तीपुर, दानापुर, सोनपुर रेल मंडल के सासाराम, आरा, गया, Patna, गया, दीनदयाल उपाध्याय रेलखंड के बीच स्पेशल ट्रेनें चलाई जाएंगी। शिक्षक अभ्यर्थियों के लिए चलाई जाने वाली स्पेशल ट्रेनें छब्बीस अगस्त को गया से दोपहर तीन बजे खुलकर रात के आठ बजे पंडित दीनदयाल उपाध्याय जंक्शन पहुंचाएगी। वहीं गुजरात सासाराम आरा के लिए शाम के समय छह बजे खुलेगी। बीते दिनों हुई परीक्षा के दौरान राज्य के कई जिलों से ग्यारह लोग ऐसे पकड़े गए थे जो दूसरों की जगह परीक्षा दे रहे थे। फिलहाल इन पर प्राथमिकी दर्ज कर कार्रवाई चल रही। Patna से Bhagalpur पहुंचे इनकम टैक्स की टीम। अब इनकम टैक्स की टीम को लेकर एक बड़ी खबर सामने आई है, जहां Patna से Bhagalpur छापेमारी के लिए इनकम टैक्स की टीम पहुंच रही। छापेमारी को लेकर पूरे Bhagalpur में हड़कंप मचा हुआ है। हालांकि अभी तक इस बात को उजागर नहीं किया गया है कि आखिर यह छापेमारी Bhagalpur में कहां की जा रही। सीएम नीतीश का बड़ा फैसला, अब कैबिनेट मंत्रियों के पीए सरकारी कार्य में नहीं कर सकेंगे दखलंदाजी। सीएम नीतीश ने अपने कैबिनेट मंत्रियों के प्राइवेट पीए को लेकर बड़ी कार्रवाई करते हुए यह फैसला लिए हैं कि किसी भी सरकारी कार्यों में अब मंत्रियों के आप्त सचिव बिना किसी वजह के दखलंदाजी नहीं करेंगे। सरकारी कामकाज में ये पत्राचार के साथ साथ किसी प्रकार के मौखिक आदेश की भी इन्हें सख्ती नहीं दी जाएगी। हालांकि जो मंत्रियों का निजी कार्य होगा उस कार्य के लिए बाहरी आप्त सचिव पत्राचार कर सकते हैं। मालूम हो कि मुख्य सचिव आमिर सुबहानी द्वारा इसे लेकर विभाग के सचिव, प्रधान सचिव, अपर मुख्य सचिव को निर्देश जारी किया गया है और कहा गया है कि आप्त सचिव का पूर्वानुभव एवं ज्ञान सरकारी आप्त सचिव से भिन्न होने के कारण मंत्री की यात्रा, भ्रमण कार्यक्रम से संबंधित कार्य, गैर सरकारी महानुभावों एवं सामान्य जन से साक्षात्कार के लिए समय निर्धारण आदि संबंधी कार्य एवं मंत्री द्वारा सौंपे गए अन्य गैर सरकारी कार्य करेंगे।
संक्रामक बीमारी से पशुओं की मौत पर राज्य सरकार देगी मुआवजा। अभी हाल में ही लंपी बीमारी जैसे संक्रामक बीमारियों के प्रसार से पशुओं की मौत हो रही। अब इन संक्रामक बीमारी से हो रहे पशुओं की मौत पर राज्य सरकार ने मुआवजा देने की घोषणा कर दी है। यदि गाय भैंस की मौत ऐसे संक्रामक बीमारी से हो जाती है तो इन पशु मालिकों को राज्य सरकार द्वारा तीस हजार रुपए दिए जाएंगे। वहीं पच्चीस हजार रुपए घोड़ा और बैल की मौत पर मुआवजा दिए जाएंगे। इसके अलावा वयस्क भेड़, सुअर और बकरी के लिए तीन हजार रुपए मिलेंगे। इसके अलावा प्राकृतिक आपदाओं से भी यदि पशुओं की मौत हो जाती है तो इसके लिए भी मुआवजा देने का प्रावधान रखा गया है। इसे लेकर हिमांशु कुमार राय, जो कि एक विशेष सचिव है, उन्होंने आदेश जारी कर दिया है। बता दें कि अधिकतम मुआवजा तीन पशु का ही दिया जाएगा। वज्रपात से चार लोगों की मौत पर सीएम नीतीश ने शोक व्यक्त करते हुए मुआवजा देने की कही बात। बीते दिनों बिहार के कई जिलों में बारिश के साथ वज्रपात की स्थिति देखी गई। इस वज्रपात और आकाशीय बिजली के चपेट में चार लोग आ गए, जिस वजह से उनकी मौत हो गई। इस वजह से जिन लोगों की मौत हुई है वे सहरसा, मुंगेर और छपरा से थे। मौत की खबर मिलते ही सीएम नीतीश कुमार ने सभी के प्रति शोक संवेदना जताते हुए मृतक के परिजनों को बिना कोई देर किए चार लाख रुपए मुआवजा मुहैया करवाने का निर्देश दिया। साथ ही उन्होंने कहा कि आपदा के इस घड़ी में वे प्रभावित परिवारों के साथ हैं। इस दौरान उन्होंने अपील करते हुए कहा कि सभी लोग खराब मौसम में पूरी सतर्कता बरतें। खराब मौसम होने पर वज्रपात से बचाव के लिए आपदा प्रबंधन विभाग द्वारा समय समय पर जारी किए गए सुझावों का अनुपालन करें व घरों में सुरक्षित रहें। बिहार में उद्योग एवं रोजगार को बढ़ावा देने के लिए आयोजित होगा ये सम्मेलन। Patna वैश्विक निवेशक शिखर सम्मेलन का आयोजन बिहार में उद्योग एवं रोजगार को बढ़ावा देने की दिशा में इस साल के अंत में आयोजित किया जाएगा। Patna के ज्ञान भवन में इस सम्मेलन का आयोजन तेरह और चौदह दिसंबर को किया जाएगा। इस सम्मेलन में वैश्विक निवेशक शिखर सम्मेलन भारत के साथ ही विश्व की कई प्रमुख कंपनियों के शामिल होने की संभावना जताई गई है। यदि ऐसा होता है तो निवेश के कई द्वार भी बिहार में खुल जाएंगे। उद्योग मंत्री समीर कुमार महासेठ के मुताबिक निवेश के मामले में बिहार जैसे राज्य पीछे छूट गए हैं। मौजूदा समय में देश में निवेश कुछ राज्यों तक केंद्रित हो गया है। देश में अधिकांश निवेश उन्हीं सात या आठ प्रमुख राज्यों में समाप्त होता है। ऐसे में बिहार का लक्ष्य राज्य को एक प्रमुख निवेश केंद्र बनाना है। इसके लिए देश के साथ ही दुनिया भर से निवेशकों को आमंत्रित किया जाएगा। बिहार के रहने वाले Arjun Mandal को औषधीय पौधों के संरक्षण के लिए मिलेगा राष्ट्रीय पुरस्कार। बिहार के जमुई जिले के रहने वाले इक्यासी वर्षीय बुजुर्ग Arjun Mandal को बीते अंठावन सालों से औषधीय पौधे के संरक्षण और उनका दैनिक जीवन में इस्तेमाल करने के लिए राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। मिली जानकारी के अनुसार राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू 12 सितंबर को दिल्ली में आयोजित हो रहे एक कार्यक्रम में दौरान उन्हें पुरस्कृत करेंगी। बता दें कि Arjun Mandal जमुई जिला के लक्ष्मीपुर प्रखंड क्षेत्र के चिनबेरिया गांव के रहने वाले हैं। इन्होंने एक औषधीय बगीचा भी बना रखा है, जहां 200 से भी अधिक प्रजाति के बीस हजार से भी ज्यादा पौधे लगे हुए हैं। इस बगीचे को लेकर उन्होंने बताया है कि बगीचे में पड़ा कोई भी पौधा गैर जरूरी नहीं है और पौधे का अपना एक अलग इस्तेमाल है और इसका उपयोग कर लोग तरह तरह की बीमारियों से बच सकते हैं।
राज्य में सोशल मीडिया पर राज्य सरकार की गतिविधि को बताने व फॉलोअर्स बढ़ाने का मिला जिम्मा। सोशल मीडिया के प्रचलन ने राजनीतिक परिदृश्य में भी काफी बदलाव किया है। खासकर राजनीतिक पार्टियों की कोई रैली हो, अभियान हो या किसी प्रकार के कोई मुद्दे, इस दौरान सरकार अपनी योजनाओं व सरकार से जुड़ी नीतियों को भी सोशल मीडिया पर साझा करती है। आज हर कोई सोशल मीडिया पर एक्टिव है। इसी को देखते हुए केंद्र सरकार हो या राज्य सरकार, दोनों ही सोशल मीडिया के ताकत और इसके महत्व को समझ चुकी है। इसी को देखते हुए सीएम नीतीश ने सोशल मीडिया में अपनी उपस्थिति में सुधार लाने के लिए व्हाट्सएप, फेसबुक और ट्विटर पर नग्न गतिविधियों वाले जिलों को इन मंचों पर अपनी मौजूदगी दर्ज कराने और आमजन से अपना सरोकार बढ़ाने के निर्देश दिए हैं। साथ ही सोशल मीडिया पर उपस्थिति में सुधार के लिए कुछ जिलों के प्रदर्शन को देख सूचना एवं जनसंपर्क विभाग ने असंतोष व्यक्त किया है और निर्देश देते हुए कहा है कि संबंधित अधिकारियों को फेसबुक, ट्विटर और व्हाट्सएप सहित विभिन्न सोशल मीडिया मंच के माध्यम से बिहार सरकार की उपलब्धियों और कल्याणकारी उपायों से आमजन को स्वागत करवाया जाए। साथ ही सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर फॉलोवर बढ़ाने के प्रयास किए जाने को भी कहा गया है। राज्य के केवल इस अस्पताल में मिलेगा Yellow fever यानी पीत ज्वर का टीका। राज्य के सिर्फ एक अस्पताल Patna एम्स में ही Yellow fever यानी पीत ज्वर का टीका लग सकेगा। इस संबंध में सभी जिले के सिविल सर्जन को सचिव स्वास्थ्य सह कार्यपालक निदेशक राज्य स्वास्थ्य समिति द्वारा आदेश जारी किए जा चुके हैं। आदेश के दौरान उन्होंने कहा है कि कुछ वर्ष पहले पूर्वी चंपारण के एक अनधिकृत केंद्र पर Yellow fever का टीका लगाया गया था। इसे ध्यान में रखते हुए सिर्फ एम्स Patna को ही टीका लगाने के लिए अधिकृत किया गया है। साथ ही किसी भी अन्य केंद्र पर Yellow fever का टीका नहीं लगे, इस बात को भी सुनिश्चित करने को सिविल सर्जन को कहा गया है। पत्र में साफ तौर पर कहा गया है कि Yellow fever का कोई उपचार नहीं है। नौ माह की आयु में इसका टीका शिशु को लगाया जाता है, इससे वह आगे चलकर इस रोग से सुरक्षित रहते हैं। विश्व स्वास्थ्य संगठन के मुताबिक Yellow fever एक मच्छर जनित रोग है। यह संक्रमित एडीज मच्छर के काटने से होता है। अठारह सदस्यों की नियुक्ति के साथ प्रखंड स्तरीय समन्वय समिति का हुआ गठन। विभागीय पदाधिकारी का गठन बिहार में प्रखंड स्तर पर विभिन्न विभागों द्वारा संचालित योजनाओं के कार्यान्वयन, राजस्व संग्रहण और विधि व्यवस्था के लिए हुआ है। मंत्रिमंडल सचिवालय विभाग द्वारा इसका निर्देश जारी किया जा चुका है। साथ ही प्रखंड स्तरीय समन्वय समिति का गठन हुआ, जहां अठारह सदस्यों की नियुक्ति की गई। प्रखंड विकास पदाधिकारी इस समिति के सदस्य सचिव रहेंगे। प्रखंड विकास पदाधिकारी के द्वारा जिला पदाधिकारी द्वारा निर्धारित रोस्टर के अनुसार प्रखंड स्तरीय समन्वय समिति की बैठक महीने में कम से कम दो बार बुलाई जाएगी। इस बैठक में सभी सदस्यों को आना अनिवार्य किया गया है। यदि कोई सदस्य बैठक में अनुपस्थित होते हैं तो इसकी सूचना पहले ही प्रखंड विकास पदाधिकारी को देनी होगी। यदि बिना किसी सूचना के कोई सदस्य बैठक में अनुपस्थित पाए जाते हैं तो प्रखंड विकास पदाधिकारी जिला पदाधिकारी के माध्यम से इसकी सूचना उनके विभागीय प्रधान को देंगे। बिहार में बिजली की उपलब्धता को लेकर बिजली कंपनी ने ऊर्जा मंत्रालय को भेजा आंकड़ा। बिहार में 20 दिनों की बिजली की उपलब्धता का आंकड़ा बिजली कंपनी से अगस्त के महीने में ऊर्जा मंत्रालय को भेज दिया गया है। इस दौरान बिजली कंपनी द्वारा बताया गया है कि आखिर यहां शट डाउन क्यों हो रहा। ऊर्जा मंत्रालय को इसलिए आंकड़ा भेजा गया क्योंकि अभी हाल में ही केंद्रीय ऊर्जा मंत्री आर के सिंह द्वारा सार्वजनिक रूप से कहा गया था कि जब केंद्र सरकार द्वारा बिहार को पर्याप्त बिजली उपलब्ध कराई जा रही तो फिर शट डाउन यहाँ क्यों हो रहा। शट डाउन का अर्थ है कि कभी किसी इलाके में कुछ समय के लिए बिजली काटकर दूसरे इलाके में कुछ समय के लिए बिजली की आपूर्ति करवाना। बिजली कंपनी द्वारा कहा गया है कि यह ऊर्जा मंत्रालय द्वारा यह कहा जा रहा है कि बिहार को उसकी मांग से अधिक बिजली उपलब्ध कराई जा रही है, लेकिन यदि आंकड़े देखें तो नियमित रूप से औसत एक हज़ार से डेढ़ हज़ार मेगावाट बिजली की आपूर्ति कम हो रही है। बिहार में बिजली आपूर्ति की स्थिति इसलिए भी प्रभावित है क्योंकि अक्सर कोई न कोई उत्पादन इकाई मेंटेनेंस में या फिर कुछ अन्य वजहों से बंद रहती है। आगामी लोकसभा चुनाव से पहले अति पिछड़ा समाज के लिए JDU की महारैली। आगामी चुनाव को देखते हुए सभी राजनीतिक पार्टियां चुनाव की तैयारियों में लग चुकी है। अब इसी कड़ी में JDU पिछड़े वोट बैंक को साधने की पुरजोर कोशिश कर रही, जिसके तहत पार्टी लोकसभा चुनाव से पहले Patna के गांधी मैदान में महारैली निकालने की तैयारी में है। यह महारैली फरवरी दो हज़ार चौबीस में प्रस्तावित भी की जा चुकी है। आयोजित इस महारैली को लेकर यह दावा किया जा रहा है कि इस रैली में पांच लाख लोग हिस्सा ले सकते हैं। बीते दिनों धानुक और अति पिछड़ा समाज की बैठक Patna के विद्यापति भवन में हुई, जहां इस बात पर निर्णय लिया गया कि बैठक के दौरान कार्यक्रम के मुख्य अतिथि JDU के राष्ट्रीय महासचिव सह प्रवक्ता राजीव रंजन ने बीजेपी के कई ऐसे कार्यों को गिनवाए जो अति पिछड़ा विरोधी कार्य थे। इस दौरान उन्होंने कहा था कि बीजेपी ने हर कदम पर अति पिछड़ा को छला है। फरवरी में होने वाला यह सम्मेलन बीजेपी के अंत की शुरुआत होगी। राजद पार्टी कार्यालय के विस्तार के लिए मिली जगह। लालू यादव की राजद पार्टी राज्य की सबसे बड़ी पार्टी होने के बावजूद भी पार्टी कार्यालय के लिए पर्याप्त जगह नहीं थी। दिन प्रतिदिन पार्टी अपना दायरा भी राज्य में बढ़ाते जा रही, लेकिन पार्टी का मुख्य कार्यालय जो कि वीरचंद पटेल पथ पर स्थित है, यहाँ कार्यालय के लिए जगह की कमी है। पार्टी कार्यालय को जगह मिले इसकी मांग लेकर लगातार उठाई जा रही है। अब इस मांग को स्वीकार करते हुए पार्टी के बगल में बने प्लॉट को अब राजद को अलॉट किया जा चुका है। इस बगल वाले प्लॉट की चाबी भी राजद के प्रदेश अध्यक्ष जगदानंद सिंह को सौंप दी गई है। पार्टी कार्यालय के विस्तार के लिए मांगी जा रही जगह की मांग पूरी होते ही कार्यालय में काफी उत्साह देखा गया, जहां मौजूद लोगों को खुशी में लड्डू भी बांटे गए। बता दें कि सीएम नीतीश को आज से दो वर्ष पहले ही राजद पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष जगदानंद सिंह ने पार्टी को बड़ी जगह देने की मांग की थी, जो मांग अब जाकर पूरी हुई है। साउथ अफ्रीका के इस लीजेंड क्रिकेटर ने भारत के नंबर चार के बल्लेबाजी को लेकर कही ये बात। नंबर चार बल्लेबाजी को लेकर भारतीय टीम काफी परेशान है, लेकिन फिलहाल इस बात से राहत मिली है कि श्रेयस अय्यर और केएल राहुल पहले से ठीक हो चुके हैं, जिससे टीम इंडिया के मैनेजमेंट में राहत की सांस ली जा रही। अब इसी बीच नंबर चार की बल्लेबाजी को लेकर साउथ अफ्रीका के legend cricketer AB de Villiers का बयान सामने आया है। उन्होंने कहा है कि मेरा मानना है कि विराट कोहली नंबर चार के लिए एकदम फिट है। इनके अनुसार विराट कोहली की पारी को संवारने की क्षमता उन्हें वर्ल्ड कप में भारत के नंबर चार के लिए परफेक्ट बनाती है। साथ ही उन्होंने यह भी स्वीकार किया है कि कोहली को अपनी नंबर तीन स्थिति पसंद है, लेकिन उन्होंने विश्व कप को देखते हुए एक टीम मैन बनने की आवश्यकता पर ध्यान देना चाहिए। चलिए अब जानते हैं आज प्रदेश में पेट्रोल और डीजल की कीमत। पेट्रोल और डीजल की कीमत आज बिहार में जारी हो चुकी है। इसके अनुसार ग्यारह पैसे की कीमत पेट्रोल के रेट में देखने को मिली, वहीं दो पैसे की बढ़ोतरी डीजल की कीमत में देखी गई। इस अनुसार एक सौ नौ दशमलव एक पाँच रुपये प्रदेश में पेट्रोल की कीमत रहेगी, वहीं पंचानवे दशमलव नौ एक रुपये डीजल की कीमत रहेगी। राजधानी Patna की बात करें तो यहाँ पेट्रोल की कीमत एक सौ सात दशमलव पाँच सात रुपये और डीजल कीमत चौरानवे दशमलव दो एक रुपये रही। मधुबनी में एक सौ आठ दशमलव चार सात रुपये, दरभंगा में एक सौ सात दशमलव सात चार रुपये, गया में एक सौ आठ दशमलव तीन छः रुपये, सिवान में एक सौ आठ दशमलव सात सात रुपये, भोजपुर में एक सौ आठ दशमलव शून्य नौ रुपये, किशनगंज में एक सौ नौ दशमलव सात तीन रुपये, समस्तीपुर में एक सौ सात दशमलव चार नौ रुपये, वैशाली में एक सौ सात दशमलव आठ पाँच रुपये, Bhagalpur में एक सौ आठ दशमलव छः चार रुपये, पूर्णिया में एक सौ नौ दशमलव एक एक रुपये, मुजफ्फरपुर में एक सौ आठ दशमलव पाँच शून्य रुपये पेट्रोल के दाम रहेंगे। वहीं डीजल की कीमत की बात करें तो मधुबनी में पंचानवे दशमलव दो एक रुपये, समस्तीपुर में चौरानवे दशमलव तीन पाँच रुपये, भोजपुर में पंचानवे दशमलव शून्य शून्य रुपये, वैशाली में चौरानवे दशमलव तीन तीन रुपये, दरभंगा में चौरानवे दशमलव छः पाँच रुपये, मुजफ्फरपुर में चौरानवे दशमलव नौ एक रुपये रहेंगे। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है उमेश ऋषिदेव, मोहम्मद फहीम, सदुल्लाह पलवी, नन्नू गोलू कुमार, भान प्रकाश मौर्य, एच के शर्मा, मोहम्मद सकीर हुसैन, हलेश्वर कुमार, बाबूलाल मरांडी, रंजीत मिश्रा, राजकिशोर महतो, वेद प्रकाश सिंह, अहमद अर्जुन राम, अनवर करीम खान। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, वज्रपात से बचने के लिए आप क्या-क्या उपाय कर रहे हैं? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।